नमस्कार साथियों, today we are going to discuss about the Rajasthan State Human Right Commission. It is the important part of second grade syllabus for first paper. यह राजस्थान लोक सेवा आयोग के द्वारा आयोजित कराए जा कराए जाने वाली द्वितीय श्रेणी अध्यापक प्रतियोगी परीक्षा के प्रथम पेपर का प्रश्न पत्र का महत्वपूर्ण टॉपिक है और इस टॉपिक से एक क्वेश्चन आता है राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में। आइए विस्तार से परिचर्चा करते हैं। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग, जिसका स्लोगन है ह्यूमन राइट्स फॉर ऑल, मानव अधिकार सबके लिए। तो राजस्थान राज्य मानव अधिकार आयोग के बारे में परिचर्चा करें उससे पहले हमें समझना होगा व्हाट इज ह्यूमन राइट्स, मानव अधिकार क्या हैं। मानव अधिकारों के लिए सर्वप्रथम संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा मानव अधिकारों को डिफाइन किया गया और पहली बार 10 दिसंबर 1948 ईस्वी को सार्वभौमिक मानव अधिकार घोषणा पत्र Universal Declaration of Human Rights on 10 December 1948 संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा सार्वभौमिक अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार घोषणा पत्र जारी किया गया। तो साथियों, जैसा आप सबको विदित है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब हुई? बिल्कुल आपको याद होगा, 24 अक्टूबर। कब? 24 अक्टूबर 1948, 1945 ईस्वी को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना हुई और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क शहर के, अमेरिका के न्यूयॉर्क शहर में है। साथियों, संयुक्त राष्ट्र संघ पहला अंतर्राष्ट्रीय ऑर्गेनाइजेशन था जिसके द्वारा ह्यूमन राइट्स के लिए पहली बार डिक्लेरेशन किया गया। तो मानव अधिकार क्या है? मानव अधिकार से हमारा अभिप्राय है ऐसे अधिकार जो मानव को इसलिए प्राप्त हैं क्योंकि वह मानव है। तो मानव को मानव होने के नाते जो अधिकार प्रदान किए गए संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा, उन अधिकारों को मानव अधिकार कहा जाता है। पहली बार संयुक्त राष्ट्र संघ ने 10 दिसंबर 1948 ईस्वी को ह्यूमन राइट डिक्लेरेशन किया। तो Universal Declaration of Human Rights 10 दिसंबर 1948 को किया गया, इसलिए प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस भी मनाया जाता है। साथियों, इस संदर्भ में भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग की चर्चा करें उससे पहले दो महत्वपूर्ण घटनाओं को समझना होगा। 1966, इसमें संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा जो सम्मेलन आयोजित किया गया, उस सम्मेलन में मानव अधिकारों को डिफाइन करने के लिए ऐसे अधिकार जो मानव के आर्थिक जीवन से जुड़े हुए थे, ऐसे अधिकार जो मानव के सामाजिक जीवन से जुड़े हुए थे, ऐसे अधिकार जो मानव के धार्मिक जीवन से जुड़े हुए थे और ऐसे अधिकार जो मानव के सांस्कृतिक जीवन से जुड़े हुए थे।
ऐसे अधिकारों पर विस्तार से परिचर्चा की गई और ये प्रत्येक मानव के लिए अपरिहार्य माने गए। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा जो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार घोषणा पत्र जारी किया गया था, उस संयुक्त राष्ट्र संघ के मानवाधिकार घोषणा पत्र के अनुसार अगर हम अधिकारों की बात करें तो इन अधिकारों को चार श्रेणियों में विभाजित किया गया है। साथियों, कितनी श्रेणियों में? संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा ऐसे अधिकारों को चार श्रेणियों में विभाजित किया गया है। जो पहली श्रेणी है वह जीवन से जुड़ी हुई है, तो जीवन के अधिकार, मानवीय जीवन से जुड़े हुए अधिकार, जो वे सुविधाएँ जो मानवीय जीवन के लिए हो वो मानव अधिकार हैं। दूसरे अधिकार मानवीय जीवन से जुड़ी हुई स्वतंत्रता के अधिकार हैं। तो साथियों, दूसरा, दूसरी श्रेणी स्वतंत्रता के अधिकारों को बनाया गया। तीसरी श्रेणी के जो अधिकार थे उनमें समानता के अधिकारों को शामिल किया गया और चौथी श्रेणी के अधिकारों में मानवीय गरिमा से जुड़े हुए अधिकारों को शामिल किया गया। तो यूएनओ के द्वारा चार श्रेणी में मानव अधिकारों को कैटेगराइज किया गया, वर्गित किया गया। इसके बाद आते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक कार्यशाला का आयोजन किया गया। यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर की पहली कार्यशाला थी जिसका आयोजन अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यानवे में फ्रांस की राजधानी पेरिस में हुआ, इसलिए इसे पेरिस संधि के नाम से भी जाना जाता है। साथियों, भारत जैसे सहित अनेक देशों ने पेरिस संधि पर हस्ताक्षर किए और अपने अपने देश में राष्ट्रीय स्तर पर मानव अधिकारों के संरक्षण के लिए और मानव अधिकारों की उन्नति के लिए दो आधार हैं। एक मानव अधिकारों का संरक्षण करने के लिए और दूसरा मानव अधिकारों की उन्नति करने के लिए सब राज्य, सब देश अपने स्तर पर प्रयास करेंगे। और इसी श्रृंखला में भारत सरकार के द्वारा, भारतीय संसद के द्वारा एक अधिनियम पारित किया गया साथियों, जिस अधिनियम का नाम है मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे। बिल्कुल आपको ये याद रखना है कि जो राज्य मानवाधिकार आयोग है किसके तहत स्थापित किया गया, संसद के द्वारा मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे जारी किया गया। इस अधिनियम के तहत ही राष्ट्रीय स्तर पर बारह अक्टूबर, बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग स्थापित किया गया। साथियों, इसी आयोग के द्वारा एक कॉन्स्टिट्यूशन ह्यूमन राइट कमीशन के बारे में बनाया गया, जिस कॉन्स्टिट्यूशन में तैंतालीस धाराओं को शामिल किया गया और आठ अध्याय को शामिल किया गया। इस मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में अब तक दो बार संशोधन हो गए हैं, जो भी हमें ध्यान रखना है। पहला संशोधन अधिनियम, जिसको मानव अधिकार संरक्षण संशोधन अधिनियम के नाम से जाना जाता है, वह दो हज़ार छह में किया गया है और दूसरा मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम दो हज़ार उन्नीस में किया गया है। इन दोनों अधिनियमों के माध्यम से संशोधन करके मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में कुछ और आंशिक परिवर्तन किए गए हैं। परिवर्तन के साथ इस समय राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग की क्या स्थिति और संरचना है उसके बारे में हम जिक्र करेंगे। उससे पहले राजस्थान सरकार के द्वारा राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग को स्थापित करने के लिए राजस्थान राज्य मानव अधिकार आयोग के लिए राजस्थान सरकार के द्वारा जो प्रयास किए गए हैं उन पर गौर करना जरूरी है। तो आइए तीन डेट आपको याद रखनी। नंबर एक, पहली बार 18 जनवरी 1999 ईस्वी को अधिसूचना जारी की गई कि राजस्थान राज्य में भी मानवाधिकार आयोग की स्थापना की जाएगी। दूसरी डेडलाइन आपको याद रखनी है, 23 मार्च 2000 ईस्वी को राजस्थान राज्य सूचना आयोग की स्थापना की गई इस अधिसूचना के अनुसार। और तीसरी डेडलाइन आपको याद रखनी है, 19 जनवरी 2001 ईस्वी को राजस्थान सरकार ने विनियम जारी किए राजस्थान राज्य मानव अधिकार आयोग के बारे में, मुख्यालय कहाँ होगा, किस तरह से कार्य करेगा, कौन-कौन से कंपोजिशन होंगे, इसके आधार पर। तो ये तीन जो महत्वपूर्ण आधार हैं वो तारीखें आपको राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के बारे में बिल्कुल याद रखनी है, जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब हम आते हैं कि राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस मूल संविधान के तहत की गई है। तो जो मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे है और उसमें जो 43 धाराएं हैं उन 43 में से एक धारा है जिसकी संख्या है 21। धारा 21 के अनुसार प्रत्येक राज्य का एक राज्य मानव अधिकार आयोग होगा, ऐसा इसमें मेंशन किया गया है। और मानव अधिकार आयोग उस राज्य के नाम से जाना जाएगा। साथियों, जैसे बिहार का राज्य मानवाधिकार आयोग बिहार राज्य मानवाधिकार आयोग है, ऐसे राजस्थान का जो मानवाधिकार आयोग है तो राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के नाम से जाना जाता है। साथियों, इसकी संरचना के संबंध में बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं। तो सबसे पहले वर्तमान में इसकी संरचना अधिनियम 2006 के अनुसार क्या है। अधिनियम 2006 के अनुसार इससे पहले एक अध्यक्ष और चार सदस्यों का कंपोजिशन था, परंतु, परंतु 2006 के बाद इस संरचना में परिवर्तन किया गया जिसमें एक अध्यक्ष होगा और दो अन्य सदस्य होंगे। कुल मिलाकर तीन सदस्य होंगे जिनमें से एक अध्यक्ष और दो अन्य सदस्य होंगे। अध्यक्ष के रूप में साथियों आपको ध्यान रखना है कि अध्यक्ष किसे बनाया जा सकता है। अध्यक्ष के रूप में अब जो संशोधन 2019 है उसके तहत अध्यक्ष का मतलब है ऐसा व्यक्ति जो कि राजस्थान उच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या इसी के साथ ये क्लोज जोड़ दिया गया है, या तो मुख्य न्यायाधीश रहा हुआ हो या इसके साथ साथ ये भी जोड़ दिया गया है या वह अन्य न्यायाधीश भी हो सकता है। तो जो मूल प्रावधान है उसमें थोड़ा सा परिवर्तन कर दिया गया है, वो आपको जरूर ध्यान रखना है। अध्यक्ष के रूप में उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या अन्य न्यायाधीश को शामिल कर लिया गया है, ये आप ध्यान रखेंगे, अन्य न्यायाधीश को शामिल किया गया। इसके अलावा सदस्य के रूप में ये प्रावधान किया गया है कि या तो वह सदस्य उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय का न्यायाधीश हो, तो ये दोनों चीज़ें वहाँ रिटायरमेंट के बाद बनता है और यहाँ वह सर इन सर्विस भी हो सकता है, न्यायाधीश हो या रहा हो, दोनों चीज़ें, रिटायर्ड भी हो सकता है या वर्तमान में हो। इसके साथ जो दूसरा सदस्य है उसमें एक योग्यता ये भी हो सकती है कि ऐसा सदस्य जो अगर राजस्थान या राज्य उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नहीं है तो उसके स्थान पर, या क्लोज करके जोड़ा गया है, उसके स्थान पर जिला न्यायालय का जिला न्यायालय का न्यायाधीश भी हो सकता है, जिसको डिस्ट्रिक्ट जज कहा जाता है। लेकिन ऐसे व्यक्ति को कम से कम सात वर्ष का अनुभव होना जरूरी है, उसे भी सदस्य अपॉइंट किया जा सकता है। और तीसरा सदस्य साथियों ऐसा व्यक्ति होगा जिसे मानव अधिकार मानव अधिकार के क्षेत्र में क्या हो, मानव अधिकार के क्षेत्र में अनुभव हो, मानव अधिकार के क्षेत्र में अनुभव रखने वाले व्यक्ति को सदस्य के रूप में नियुक्त किया जा सकता है। अब सबसे बड़ी बात है कि एक अध्यक्ष होगा, दो सदस्य होंगे। अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की बात है, तो अध्यक्ष एवं सदस्य, अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? बिल्कुल आपको ध्यान होगा, अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाती है राज्यपाल के द्वारा। तो राज्यपाल अध्यक्ष व सदस्यों की नियुक्ति करेगा और यह नियुक्ति एक सिफ जो हम कह सकते हैं खोजबीन समिति होगी, समिति की सिफारिश के आधार पर की जाएगी। और समिति की जो सिफारिश है उस समिति में सिफारिश करने वाले में जो कंपोजिशन होगा, एक समिति का अध्यक्ष होगा और अध्यक्ष उस राज्य का मुख्यमंत्री होता है। एक दूसरा सदस्य होगा जो सदस्य हम कह सकते हैं कि उस राज्य का जो भी गृह मंत्री होगा, कैबिनेट मंत्री के रूप में वह गृह मंत्री सदस्य होगा। तीसरा जो सदस्य होगा वह विधानसभा, तो राजस्थान में केवल विधानसभा, विधान परिषद है नहीं, इसलिए विधानसभा का अध्यक्ष होगा। और चौथा जो सदस्य होगा वह विधानसभा में जो चौथे सदस्य के रूप में विधानसभा में बहुमत दल का जो नेता है, विपक्ष का जो विधान विधान सॉरी विधानसभा में विपक्ष का नेता। तो विधानसभा में जो विपक्ष का नेता है वो सदस्य होगा। तो सामान्य रूप से चार सदस्यों की समिति होगी और इस समिति के द्वारा राज्यपाल को सिफारिश की जाएगी। परंतु जो दो न्यायिक सदस्य हैं, न्यायिक सदस्यों की नियुक्ति के संदर्भ में सिफारिश करने से पहले और उस सिफारिश के साथ राज्यपाल को उस समय जो भी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, उस समय उच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश होगा, उस मुख्य न्यायाधीश से भी सलाह करनी होगी न्यायिक सदस्यों के रूप में, अन्य के लिए नहीं। अब साथियों, इनकी नियुक्ति राज्यपाल करता है, परंतु आपको ये ध्यान रखना है कि इनको हटाने का अधिकार राष्ट्रपति का है, राज्यपाल का नहीं है। और राष्ट्रपति इन्हें दो आधारों पर मुख्य रूप से दो तरीके से हटा सकता है। तो राजस्थान जो राज्य मानवाधिकार आयोग है उसके सदस्यों की नियुक्ति राज्यपाल करता है, परंतु उनको हटाने का कार्य राष्ट्रपति के द्वारा किया जाता है। और राष्ट्रपति नंबर एक पर यदि उन पर ऐसा कोई आरोप हो जो सदाचार, जो कदाचार और असक्षमता से जुड़ा हुआ हो, तो सर्वोच्च न्यायालय की एक जाँच समिति होगी और सर्वोच्च न्यायालय की इस जाँच समिति के प्रतिवेदन पर जो राष्ट्रपति है उन्हें हटा सकता है। परंतु मामला ऐसा हो जिसमें दिवालिया और पागलपन की बात शामिल हो तो उसे बिना जाँच के भी हटाया जा सकता है। साथियों, इसके बाद आता है इन अध्यक्ष और सदस्यों का कार्यकाल क्या होगा। तो 2019 में इसमें परिवर्तन कर दिया गया है। सदस्य और अध्यक्ष का कार्यकाल तीन वर्ष का होगा, ये उपबंध जोड़ा गया है। परंतु इसके साथ किसी भी स्थिति में उनकी जो आयु है वह आयु सत्तर वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए, ये प्रावधान भी जोड़ा गया। तो पहले ये पाँच वर्ष और सत्तर वर्ष जो भी पहले हो वैसा था, परंतु अब ये जो कार्यकाल तीन वर्ष का है, लेकिन उसकी उम्र जो है सत्तर वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसी के साथ एक और जो 2019 में परिवर्तन कर दिया गया संशोधन में, वो ये है कि इन सभी को अध्यक्ष और जो सदस्य हैं उनको पुनः नियुक्ति के लिए, पुनः नियुक्ति के लिए पात्र किया गया है। तो पुनः नियुक्त किया जा सकता है और लेकिन परंतु वो उम्र का ध्यान रखेंगे तो पुनः नियुक्ति के पात्र होंगे सदस्य भी और अध्यक्ष भी, परंतु वो सेवानिवृत्ति के पश्चात इस पद से नीचे कहीं भी कार्य नहीं कर सकते हैं। ये इसका इम्पोर्टेंट कंपोजिशन है। इसके अलावा अगर कार्य की बात करें तो इस न्यायालय के पास जो खुद के अपने एक आयोग है उसके अपने मानव अधिकार कोर्ट्स होते हैं। धारा तीस के अनुसार मानव अधिकार न्यायालय होते हैं और लेकिन ये जो न्यायालय होते हैं वो न्यायिक प्रकृति के नहीं होते, दीवानी हम कह सकते हैं, दीवानी प्रकृति के न्यायालय होते हैं। दीवानी व सिविल नाल सिविल न्यायालय आप इसको कह सकते हैं, उनके पास न्यायिक प्रकृति के नहीं होती। इसके अलावा ये न्यायालय सामान्य प्रकृति के जो एक साल पुराने मामले हैं, ऐसे एक साल पुराने मामलों में सुनवाई नहीं करते हैं।
इसके अलावा ऐसा कोई मामला जो राज्य सरकार के या भारत सरकार के अधीन कहीं लंबित हो, आप ऐसा कह सकते हैं, ऐसे मामलों में भी ये सुनवाई नहीं करते। परंतु यदि लंबे समय से किसी जो कंप्लेंट है उसका निवारण नहीं हो रहा तो वहाँ ये इंटरफेयर करके उसको इतला कर सकते हैं कि वो निर्धारित समय में या उसको ज़्यादा लंबा क्यों खींचा जा रहा है, उसमें वो न्यायिक प्रकृति के मामले में नहीं, जहाँ जांच प्रकृति हो वहाँ पर। इसके अलावा साथियों, राजस्थान राज्य जो मानवाधिकार न्यायालय है, आयोग है, उसका मुख्यालय जयपुर में है और इसका जो आदर्श वाक्य है वो है मानव अधिकार सबके लिए हो, ऐसा उसकी कल्पना, मानव अधिकार सबके लिए हो, तो जो वास्तव में जो है सबके लिए हो, यही संयुक्त राष्ट्र संघ की परिकल्पना थी कि सबको अधिकार मिले। मानव अधिकार आयोग के द्वारा जो कार्य किया जाता है उसका मूल उद्देश्य क्या है? मूल उद्देश्य जो कई बार पूछा गया है, मानव अधिकारों को संरक्षण प्रदान करना, यानी कि उनकी सुरक्षा करना, और दूसरा उनकी उन्नति को बढ़ावा देना, मानव अधिकारों के बारे में जागरूकता फैलाना। तो भारतीय संविधान के द्वारा या इस संविधान के तहत जो मानव अधिकार आयोग का संविधान है उसके तहत क्या-क्या अधिकार होंगे, बेसिकली वे सभी का अधिकार हैं जो भारतीय संविधान के द्वारा लोगों को दिए गए हैं और भारतीय नागरिकों को दिए गए हैं, जिनको आप फंडामेंटल राइट्स कहते हो। इसके अलावा वे सभी अधिकार जो जीवन, स्वतंत्रता, समानता और गरिमा से जुड़े हुए हैं, उन सभी अधिकारों को मानव अधिकार के रूप में डिफाइन किया जा सकता है। तो भारत में मानव अधिकारों का जो दायरा है वो काफ़ी विस्तृत है। अब दूसरा ये है कि जो मानव अधिकार आयोग है उसकी पहले अध्यक्ष कौन था? तो राजस्थान राज्य मानव अधिकार आयोग का जो पहले अध्यक्ष था वो पहली अध्यक्ष महिला थी, और इसलिए राजस्थान आयोग की पहली जो महिला अध्यक्ष, या हम कह सकते हैं पहली अध्यक्ष महिला के द्वारा इस पद को सुशोभित किया गया, वो श्रीमती कांता भटनागर थी। और श्रीमती कांता भटनागर को स्थापना के साथ ही आयोग का चेयरपर्सन बनाया गया, जिन्होंने 11 अगस्त 2000 तक, तो 23 मार्च को इनको बनाया गया, 23 मार्च 2000 ईस्वी को, और इन्होंने लगभग 11 अगस्त 2000 तक कार्य किया। उसके बाद उनका कार्यकाल खत्म हो गया। तो श्रीमती कांता भटनागर और वर्तमान समय में जो राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं वो 2021 से गोपाल कृष्ण व्यास हैं तथा एक इसके अभी वर्तमान में सदस्य हैं। दो हो सकते हैं लेकिन ये जरूरी नहीं है कि वो सभी पद भरे हुए हों। तो इस तरह राजस्थान राज्य मानव अधिकार आयोग की संरचना और प्राधिकार की बात कही गई है। जैसा आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये एक महिला का चित्र है जहाँ तराजू से न्याय की बात कही गई। तो ह्यूमन राइट्स को कोर्ट्स के द्वारा प्रोटेक्ट किया जाएगा। राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का मुख्यालय जयपुर में है, इसके खुद के कोर्ट्स हैं और स्टेट मशीनरी के द्वारा इसको फॉलोअप किया जाता है। एक inspector general of police level का अधिकारी इनके पास होता है इन्वेस्टिगेशन के लिए और पुलिस सहायता के लिए तथा एक राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग का सचिव भी होता है, जो हम कह सकते हैं कि राजस्थान के राज्य सचिव के समकक्ष और कैडर का व्यक्ति होता है। इस तरह इन, इनके माध्यम से जो राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग है वो राजस्थान स्तर पर और राज्य सूची के विषयों पर ह्यूमन राइट्स में जागरूकता फैलाने, ह्यूमन राइट्स के बारे में जागरूकता के लिए फैलाने के लिए और जागृति फैलाने के लिए, उन्नति के लिए, प्रोटेक्शन के लिए कार्य कर रहा है। और इसका जो संविधान है वो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का संविधान है, जिसमें धारा 21 से राज, राज्य मानवाधिकारों का आयोगों का जिक्र किया गया है। आप सभी का देखने के लिए और सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।